अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome my channel. Thank you so much आपका कीमती वक्त निकाल कर मेरी वीडियो को देखने के लिए। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए रेसिपी की तरफ चलते हैं। मैं बना रही हूँ चिकन हरियाली मेरे स्टाइल में। मैंने आधा केजी चिकन लिया है, उसको अच्छी तरीके से वॉश करके ले लिया है। उसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक, हाफ टी स्पून हल्दी। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से चिकन जितना ले रहे हैं उतना नमक डाल लीजिएगा। एक नींबू डाल देंगे हम इसमें, अच्छे से मिक्स करके इसे जब तक हमारा ग्रीन मसाला बना लेते हैं तब तक इसे रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। अभी हम लेंगे खाली जार, उसमें डालेंगे थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा कोतमीर। ये चिकन हरियाली थोड़ा स्पाइसी अच्छी लगती है, मैं सिर्फ तीन ही डाल रही हूँ, मेरे घर में स्पाइसी नहीं खाते। तीन काजू, तीन बादाम डाल देंगे, इससे अच्छा क्रीमी टेक्सचर आएगा। अभी हम लौंग, चकला, काली मिर्ची को डालेंगे, एक चम्मच खसखस डालेंगे, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स, इसे एक बार ट्राई कीजिएगा। एक एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक से दो प्याज को अच्छे से काट के इसमें डाल दीजिए। अभी हम इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। इस ग्रीन मसाले को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लीजिए। अभी हम चिकन में इस पूरे मसाले को अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे, आधे से एक घंटा या ओवरनाइट भी आप रख सकते हो फ्रिज में। अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए। नेक्स्ट मैं डाल रही हूँ इसमें तीन से चार बड़े टेबल स्पून दही। मेरे घर में दही नहीं खाते, लेकिन ऐसे पीछे रेसिपीज में डाल दिए तो खा लेते हैं, लेकिन ऐसे ही सामने से जब दही देखेंगे या दही दो तो नहीं खाते, या किसी चीज़ में डाल रहे हैं देख लेते हैं तो नहीं खाते। मैं ऐसे ही डाल दिया। आपके घर में भी कौन-कौन ऐसा करता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप भी दही नहीं पसंद करते तो इसे स्किप कर दीजिए। इसे अच्छे से मिक्स करके आधा घंटा या पंद्रह मिनट इसे ढककर ऐसे ही रख देंगे। हमारी रेसिपी को और मज़ेदार बनाने के लिए एक और स्टेप करेंगे। हम हमारी इस ग्रेवी में स्मोकी फ्लेवर लाने के लिए एक कोयले को अच्छे से गर्म कर लीजिए। आप देख सकते हो किस तरह करना है। इसमें ऐसे एक बोल रख दीजिए सेंटर में, उसमें एक चम्मच घी डाल के इसको अच्छी तरह एक पंद्रह मिनट या दस मिनट ढक के छोड़ दीजिए। जब ये अपना स्मोकी फ्लेवर अच्छे से रिलीज़ करने के बाद इसको एक बार अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। आप देख सकते हो इसका कलर देखिए बस आप आप इस स्टेप को करेंगे ना तो इतनी अच्छी स्मोकी फ्लेवर आ जाएगी आपकी पूरी ग्रेवी में। आप एक बार ट्राई कीजिएगा, उसके बाद मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप ज़रूर। मैं ले रही हूँ एक खाली पैन, उसको अच्छे से गर्म होने के बाद तीन से चार टेबल स्पून तेल डाल देंगे।
हमने चिकन मैरिनेट किया था, उसको अच्छे से मिक्स करके एक एक ही चिकन का पीस इसमें डालते जाएँगे। सारे पीसेस हम ऐसे ही डालेंगे। आप फ्लेम को कम ज़्यादा बीच बीच में करते रहिएगा, ये जलना नहीं चाहिए। इस चिकन को अच्छे से रोस्ट होने तक, गोल्डन पैचेस आने तक इसे पका लीजिए। उसके बाद इसे पलटा कर दूसरी तरफ़ भी अच्छी तरीके से गोल्डन पैचेस आने तक पका लेंगे। आपके पास टाइम नहीं है तो ये स्टेप आप स्किप कर सकते हो, टाइम है तो कर लीजिए। अभी ये रोस्ट हो चुके हैं, हमें इससे ज़्यादा रोस्ट नहीं करना। एक एक करके इसे निकाल लेंगे। नेक्स्ट हम जो हमारा ग्रीन मसाला बचा हुआ था वो सब इसी ऑयल में डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। हाई फ्लेम पर हम इस मसाले को अच्छे से भूनेंगे। मुझे इसमें थोड़ा सा नमक कम लगा, आप भी एक बार टेस्ट कर लीजिएगा। अभी हम हमारा मसाला अच्छे से भूनने तक इसको ढककर फ्लेम कम करके थोड़ी देर पका लेंगे। देखिए मसाला अच्छी तरीके से भून चुका है, इसमें पूरा ऑयल सेपरेट हो चुका है। हम डालेंगे जो रोस्ट किया हुआ था चिकन, उसको मिलाकर कम फ्लेम में इसको ढककर पाँच से दस मिनट कुक करेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी। आप इसे क्रश करके थोड़ा सा डाल देंगे, नहीं तो इसे स्किप भी किया जा सकता है। अच्छे से मिक्स करके फिर पाँच मिनट तक कम फ्लेम में इसको ऐसे ही दम पे छोड़ देंगे। अभी देखिए मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। हमारा चिकन हरियाली ग्रेवी बनकर के तैयार है। आप इसे सर्व कर लीजिए, पराठा, रोटी, नान किसी से भी खा सकते हैं। आप इस रेसिपी को स्टेप पे स्टेप इसी तरीके से फॉलो कीजिए, एकदम टेस्टी मज़ेदार बनेगी ये रेसिपी। आप किसी भी पार्टी, फंक्शन या मेहमान आ रहे हों तो आप इसे बना कर के खिलाइए। क्या आप जानते हो ये मेरे चैनल की फ़र्स्ट कुकिंग वीडियो है। रेसिपी एक्सप्लेन करते वक्त कोई भी मिस्टेक्स हो गई हो तो सॉरी फ्रेंड्स, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।